हे गाइस, एक बार फिर से आप सभी का MR VYAS पे स्वागत है और आज का वीडियो बहुत ही एक्साइटिंग है क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं कि बहुत सारे ऐसे keyword जो आपको लगता है लोअर डिफिकल्टी keyword, लेकिन गूगल आपकी साइट को कभी भी rank नहीं करेगा। गूगल का वो कौन सा अपडेट है जिसकी वजह से मोस्टली ब्रांडेड website कोई सा भी keyword हो, चाहे कितना ही लूज क्वालिटी का कंटेंट हो, वो rank करता है। ये सारी चीजें हम आज इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन आप अगर हमारे चैनल पे नए हैं और ऐसी क्वालिटी इंफॉर्मेशन अगर चाहते हैं तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और फ्यूचर में बहुत सारे एसईओ से related videos back to back आने वाले हैं। सो अगला वीडियो कौन सा होगा इसके लिए कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलता है डेस्कटॉप की स्क्रीन पे। सबसे पहले चीज गाइस, अगर आपने सुप्रीम कैंपस को ज्वाइन नहीं किया, within three days special offer is going to be ended, link is in the description, you can take the decision right now. चलिए चलते हैं पॉइंटर्स पे, ये एग्जैक्टली क्या है और साथ ही साथ ब्लैक फ्राइडे सेल चल रहा है। सो अगर आपने स्पेशल बोनस को क्लेम नहीं किया तो ब्लॉगिंग वॉइस डॉट कॉम पे आए, विजिट करें एंड मेक श्योर आप यहाँ पे क्लेम करें विथ लाइव दो घंटे की ट्रेनिंग में देने वाला हूं। ओके, तो इसको जरूर जाके देखें। तो इमेजिन के लिए कि आपने कोई भी keyword फाइंड आउट किया, अब वो जो keyword है उस keyword पे क्या हो रहा है कि आपने जब भी उस keyword को सर्च किया, जैसे कि मैंने यहाँ पे गूगल पे सर्च किया, उस keyword को सर्च करने के बाद आपको जो जो भी टॉप टेन वेबसाइट्स दिखती है, देख, देख सकते हैं यहाँ पे cancer dot G O V, माइक्लोनिक और वेब एम डी, और यहाँ पे जो दूसरी एन एच एस की website, मुझे यूके में होता है वो ये सारी वेबसाइट्स दिख रही है। जब आप website की कंटेंट को ओपन करेंगे तो आपको पता लगेगा कि उनकी कंटेंट की क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है, और उसको देखने के बाद आप क्या करते हैं, आप सोचते हैं कि ये कंटेंट सही क्वालिटी का नहीं है और आप उस पर कंटेंट लिखना चालू कर देते हैं। इवन आप उनसे बेटर कंटेंट लिखते हैं फिर भी आपकी साइट rank नहीं करती है। जस्ट टेक अनदर एग्जांपल, मान लो कि मैं एक नया क्वेरी सर्च करता हूं, how much water should you intake a day. यहां से फिर से सेम ही टाइप की website यहां पर rank कर रही है। देख रहे हैं आपके माइक्रो what is that, mayoclinic dot O R G, healthline dot com, B B C good food dot com, N H S dot com, web M D dot com. हमने दो अलग अलग क्वेरी सर्च किया, दोनों क्वेरीज में हमने तीन साइट को कॉमन देखा, कौन सा, वेब एमडी और दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज हेल्थलाइन डॉट कॉम और मायो क्लिनिक ओ आर जी। और मैं हेल्थ और फिटनेस की यहां पे बैठ के कितनी भी कीवर्ड्स क्वेरीज को सर्च करूंगा, मुझे कहीं ना कहीं टॉप टेन में तीनों साइट्स दिख जाएगी। जस्ट टेक अनदर एग्जांपल, मैंने सर्च किया व्हाट इज एसईओ। जब व्हाट इज एसईओ को सर्च किया, मैंने उसको स्क्रॉल किया, यहां पर आपको मॉस की साइट दिख रही है, फिर यहां पे आपको बैकलिंको की साइट दिख रही है, यहां पे नील पटेल की साइट दिख रही है, राइट। अगर मैं यहां पे दूसरी क्वेरी सर्च करता हूं what is backlink, okay what is backlink, और इस क्वेरी को सर्च करने के बाद देखते हैं कि यहां पे कौन कौन से रिजल्ट आ रहा है, तो आपको फिर से क्लोजली सिमिलर स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा, बैकलिंको डॉट कॉम, मॉस डॉट कॉम, फिर से यहाँ पे एचरेफ और मेलचिप, सर्च इंजन, पोस्टमैन और ये ब्राइटर, मतलब कहीं ना कहीं दो से तीन website एक keyword के लिए बार बार आ रही है। ऐसा क्यों हो रहा है? अगर आप ये तो मैंने आपको कुछ बड़े प्राइमरी एग्जांपल बताए, जब आप छोटे नीश में भी जाएंगे तब भी आपको सिमिलैरिटी देखने को मिलेगी। इसका रीजन क्या है, क्यों? अगर कभी-कभी आप ये भी देखेंगे कि उनकी क्वालिटी ऑफ कंटेंट कहीं पुअर है एज कंपेयर टू जो फ्रेश ब्लॉगर्स होते हैं जो अपने एक्सपीरियंस से लिखते हैं, लेकिन वो कभी rank नहीं कर पाते हैं। ऐसा क्यों होता है?
इसका एक रीजन है और रीजन ये है कि गूगल ऑथेंटिक और गूगल जो भी ब्रांडेड website होती है उसको हमेशा टॉप मोस्ट rank करता है, नो मैटर कि उनकी कंटेंट की क्वालिटी कैसी है। You need a proof. तो according to update which came back in year 2009, तो आप देख सकते हैं 2009 में गूगल ने एक अपडेट रोल आउट किया था जिसका नाम था vince update, V I N C E। और according to this update Google का कहना था, अगर आप इसको ओपन करके देखेंगे तो यहां पर जो आपको एक हिस्ट्री देखने को मिलेगी, तो यहां पर इन्होंने एक्सप्लिसिटली एक्सप्लेन किया कि गूगल ने एक का, उनका एक google vince update 2009 के अंदर लॉन्च किया था। इसके अकॉर्डिंगली उस टाइम पे क्या हो रहा था, बहुत सारे लोग स्पैमी कंटेंट लिख लिख के टॉप rank कर रहे थे, यहां तक कि ब्रांड के keyword को भी। आपने नाइकी उठाया, नाइकी की खुद की website rank नहीं कर रही है, बाकी सब कुछ rank कर रहा है। उससे क्या हो रहा था, बहुत सारा मिस इंफॉर्मेशन मार्केट में स्प्रेड आउट हो रहा था। और इस चीज को एलिमिनेट करने के लिए गूगल ने एक नया रोल आउट अपडेट किया जिसका नाम रखा vince update. विंस कौन था? विंस एक तरीके से एक इंटर्न था जिसने गूगल को ज्वाइन किया था अराउंड 2003 और उसने इस सिस्टम को इंप्लीमेंट किया था। तो उसको रिकॉग्नाइज करने के लिए, उसको एक तरीके से अप्रिशिएट करने के लिए गूगल ने जो रोल आउट किया उसका नाम ही google vince update था। और इसका मेन मकसद यही था, जो भी वेबसाइट्स है, जो भी ब्रांडेड वेबसाइट्स है, you can see here, brands are the solution not the problem, brands are how you sort out the cesspool. मतलब कि उनको जितने भी स्पैमी वेबसाइट्स को मार्केट से हटाना था तो उनके पास सिर्फ एक सॉल्यूशन था और वो ये था, हर एक नीश के अंदर कुछ ब्रांडेड website को पकड़ लो। एक बार उनको पकड़ लो, फिर उनके कंटेंट को अगर तुम्हें समझ में नहीं आता तो डेफिनेटली उनको तो rank करो ही करो। ये जो वेब एमडी है, जो हेल्थलाइन डॉट कॉम है, ये वो वेबसाइट्स है जिनकी हेल्थ और फिटनेस निश में इतनी अथॉरिटी है कि अगर वो 300 से 400 वर्ड का भी कंटेंट पब्लिश करेंगे ना, तो आप कोई सा भी keyword उठा के देख लो, उनके लिए वो rank करेंगे। Why? Because Google उनको इंटरनली बाय डिफॉल्ट रैंकिंग देता है। तो अगर आपको ऐसी कोई website दिख जाती है जिसका कंटेंट लो है, लो का मतलब कि जिसका कंटेंट लेस है as compare to your content quality, फिर भी ऐसी जब साइट्स आपको दिख जाती है आपकी नीश के अंदर, तो आपको उस पर कभी भी कंटेंट नहीं लिखना है। ये लेसन लर्न है इस वीडियो का। और ऐसा आपको हजार एग्जांपल देखने को मिलेंगे। मैंने how to start a blog पे बहुत अच्छा खासा कंटेंट लिख रखा है, प्रॉपर स्टडी है, हर हर कोई चीज है, लेकिन फिर भी आपको यहाँ पे वो साइट्स देखने को मिलेगी जिसकी उस नीश के अंदर अथॉरिटी है। नील पटेल डॉट कॉम, ये गूगल कैसे आइडेंटिफाई करता है? गूगल का कहना है brand is the solution of a problem, which is actually true. अगर आपने 10 और 15 और 20 25 ऐसे ब्रांड को पकड़ लिया जो एक पर्टिकुलर नीश के अंदर अथॉरिटी रखते हैं, तो this is pretty much sure कि वो ब्रांड कभी भी स्पैमी कंटेंट पब्लिश नहीं करेंगे, चाहे वो छोटा करें, but ultimately the information will be correct. Google का कहना है कि we are here to share you the quality and right and trustworthy information. और ये कैसे पॉसिबल है? Finding a brand and let it rank. तो इससे एक लेसन लर्न आपको यह मिलता है कि आपको हमेशा ब्रांड फोकस website बनानी चाहिए। उसका अंदाजा आपको कैसा लगता है? ऐसा अगर आप जाकर के यहां पे जाएंगे और ब्लॉगिंग ओएस को सर्च करेंगे, you will find out कि ब्लॉगिंग ओएस के लिए अलग-अलग छोटे-छोटे रैंकिंग्स आ रहे हैं। इसका मतलब क्या है? इसके बहुत सारे ऐसे नीट और क्लीन बैकलिंक्स बने हुए हैं जो पर्टिकुलर ब्रांड ब्लॉगिंग ओएस के थ्रू ही मैप्ड है। मतलब बहुत सारे लोगों ने जिस मेरी साइट को जो बैकलिंक दिया होगा उसका जो एंकर टेक्स्ट होगा वो ब्लॉगिंग वॉइस। तो यहां से उसको गूगल को एक सिग्नल जाता है कि मल्टीपल रिसोर्सेस इसको बैकलिंक दे रहा है, वो भी एक एंकर टेक्स्ट जो कि कॉमन है और जो इस website का नाम है, तो यहां से गूगल को ऑथोरिटी बिल्ड होती है। You got my point. Similarly अगर आपको दूसरा उठा के देखते हैं, यहां पर अगर मैं देखूं साउंड प्रूफ आइडिया, तो साउंड प्रूफिंग स्पेस के अंदर आप जाकर के देखेंगे तो अल्टीमेटली यू विल फाइंड कि साउंड प्रूफ आइडिया का कहीं ना कहीं आपको बहुत सारे ऐसे keyword है जिसपे आपको कहीं ना कहीं ये फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पेज पे आपको दिख जाता है। ये क्यों हुआ? बिकॉज मैंने बहुत सारी ऐसी ब्रांडिंग की इस पर्टिकुलर keyword को लेकर के, और इसका सबसे मेजर तरीका क्या है, जब भी आप किसी को बोले never ever share your website with them, कि जाओ sound proof idea dot com पे जाकर के क्लिक करो। मतलब मैंने कभी भी sound proof idea dot com के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में नहीं दिए, लेकिन जब भी लोगों को मैं केस स्टडीज देता हूं, अगर उनको डीप डाइव लर्निंग चाहिए, वो क्या करता है, गूगल में जाता है, sound proof idea dot com search करता है। This sends a signal to the Google कि ये एक ब्रांडेड website है, ये एक ऑथेंटिक रिसोर्स है, क्योंकि कौन है जो गूगल में जाके सर्च करेगा, उसी को तो सर्च करेगा जो नॉन आइडेंटिटी है, कोई फर्जी website को तो सर्च नहीं करेगा। तो ये सब सिग्नल गूगल के पास जाता है। तो मेक श्योर कीजिए अगर आप भी एक ऑथोरिटी वेबसाइट्स बना रहे हैं, अगर आप भी keyword रिसर्च कर रहे हैं, तो इस ब्रांड सेक्टर को माइंड में रख करके keyword रिसर्च कीजिएगा, नहीं तो आप यही कहेंगे कि हमने उनसे बेटर कंटेंट लिखा है लेकिन वो rank नहीं हो रहा है। सो होपफुली आपको ये वीडियो में जो इंफॉर्मेशन शेयर की है वो बहुत एक्सक्लूसिव लगी होगी। ऐसे एक्सक्लूसिव वीडियोस मैं लाता रहूंगा इस चैनल पे। अगर आप नए हैं फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे फेसबुक ग्रुप को ज्वाइन जरूर कीजिएगा, वहां पे बहुत सारा लाइव सेशंस हो रहे हैं। टेलीग्राम चैनल और ग्रुप के मेंबर ने उसको भी ज्वाइन कीजिएगा। अगर आप चाहते हैं सुप्रीम कैंपस को ज्वाइन करके एसईओ में मास्टरी भी कर सकते हैं, आपको इधर उधर कहीं पे भी कुछ भी इंफॉर्मेशन ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। This is so make sure आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करके बताएं। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।